हेलो एवरीवन, आज का जो हमारा वीडियो है इसमें हम बात करेंगे फंक्शंस इन dataweave. तो सबसे पहले समझते हैं कि फंक्शंस क्या होते हैं एंड इन्हें यूज़ करने का एडवांटेज क्या होता है एंड हम कैसे इन्हें हम यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फंक्शन की बात करें तो फंक्शन क्या होता है? Function is a block of code और I can say function is a block of similar kind of code. यानी जो आपका फंक्शन होगा वो सिमिलर काइंड ऑफ कोड, मतलब उसके अंदर जो कोड होगा वो कोई सिम एक जैसी फंक्शनैलिटी अचीव करने के लिए हम यूज़ करेंगे उसको। एक जैसी मतलब एक फंक्शन हमने क्रिएट किया है और हमारा फंक्शन जो सपोज ऐड करता है टू नंबर्स को, तो उसके अंदर जो कोड होगा ओनली टू नंबर्स को ऐड करने का कोड होगा। ऐसा नहीं कि हम एक ही फंक्शन के अंदर मल्टीपल कोड्स रख दें, आप कर सकते हैं ऐसा, but that is not good practice. Advantage क्या है फंक्शन को यूज़ करने का? It provides reusability. Reusability कैसे प्रोवाइड करता है अभी हम अपनी स्क्रिप्ट में इसको समझेंगे। नेक्स्ट है to use the functionality of the function we need to call that function. अगर आपको किसी भी फंक्शन की फंक्शनैलिटी यानी फंक्शन को यूज़ करना है अपनी स्क्रिप्ट में, तो आपको उसके लिए क्या करना होगा, उस फंक्शन को कॉल करना होगा। आप तभी उस फंक्शन को अपनी स्क्रिप्ट में यूज़ कर पाएंगे। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर मेंशन है functions are one of dataweave's most important tools. यानी जो फंक्शन है वो dataweave हो या फिर आपकी कोई भी लैंग्वेज हो, कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो, उसके बहुत ही इम्पोर्टेंट टूल्स में से एक आपका फंक्शन होता है। तो यहाँ पर अभी जो हम टॉपिक्स कवर करेंगे वो कवर करेंगे named function, lambdas, passing functions to other functions and calling to arity functions with infix notation and these three syntaxes. तो ये चीज़ें हम अभी कवर करने वाले हैं। तो चलिए फर्स्ट named function की बात करते हैं। तो named function क्या होते हैं? We create functions in the declaration section. सबसे पहले आपको समझना है कि आप फंक्शन कैसे क्रिएट करेंगे। तो फंक्शन क्रिएट करने का सिंटैक्स हमारे पास यहाँ पर गिवन है। तो उसके लिए आप फन कीवर्ड का यूज़ करेंगे फंक्शन को डिक्लेयर करने के लिए। और आप फंक्शन कहाँ पर डिक्लेयर करेंगे, देखिए ये हमारी एक dataweave स्क्रिप्ट है, आप राइट साइड में देख पा रहे होंगे, और थ्री डैश के ऊपर जो आपका है ये हमारा स्क्रिप्ट का हेडर सेक्शन है। तो इस हेडर सेक्स इस हेडर सेक्शन में हम क्या करते हैं, अपने फंक्शन को डिक्लेयर करते हैं। So we create functions in declaration section of the script using fun keyword. तो यानी कि हम इस फन कीवर्ड का यूज़ करके अपने स्क्रिप्ट के हेडर सेक्शन में, इसको हम डिक्लेरेशन सेक्शन भी बोलते हैं, यहाँ पर डिक्लेयर करेंगे।
तो अभी कैसे डिक्लेयर करेंगे आप? फन कीवर्ड लिखेंगे, देखिए फन कीवर्ड लिखेंगे आप और उसके बाद आप फंक्शन का नेम लिख देंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर फंक्शन का नेम क्या लिख दिया, सम लिख दिया। और उसके बाद आप देखिए यहाँ पर आर्ग्यूमेंट्स हैं, argument one comma argument two, यानी कि आप अप टू एन आर्ग्यूमेंट, यानी आप कितनी भी आर्ग्यूमेंट्स पास कर सकते हैं। Too much arguments not recommended. Okay, so यहाँ पर मैंने num one num two two arguments लेनी है। एंड आप देखेंगे डिक्लेरेशन के बाद क्या आप इक्वल टू लगाएंगे और इक्वल टू के बाद आपकी फंक्शन की बॉडी होगी। तो ये रिकमेंडेड है कि आप फंक्शन की बॉडी को नीचे ले आएँ और एक इंडेंटेशन के साथ काम करें। ओके, तो यहाँ पर मेरा एक फंक्शन डिक्लेयर हो गया है और क्रिएट हो गया है। फंक्शन का नेम मैंने सम रखा हुआ है और फन कीवर्ड का यूज़ करके डिक्लेयर किया है। यहाँ पर दो आर्ग्यूमेंट्स मैंने पास किए हैं, num one and num two, और इक्वल टू ऑपरेटर के बाद हमारी क्या होती है, फंक्शन की बॉडी होती है। ओके, तो हमें इस फंक्शन को क्या करना है, अपने स्क्रिप्ट में यूज़ करना है। तो इस फंक्शन को अपनी स्क्रिप्ट में अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस फंक्शन को कॉल करना पड़ेगा। जब तक आप इसको कॉल नहीं करेंगे ये फंक्शन एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो कॉल करने के लिए आपको जस्ट क्या लिखना होता है, फंक्शन का नेम। तो हमारे फंक्शन का नेम क्या है, सम। ओके, सम। एंड आप देखिए जो मेरा फंक्शन है वो टू आर्ग्यूमेंट्स आपसे लेगा, यानी कि जब भी आप इसे कॉल करेंगे तो आपको टू आर्ग्यूमेंट्स पास करने पड़ेंगे, इलेवन एंड ट्वेंटी टू। मैंने टू आर्ग्यूमेंट्स पास कर दिए और देखिए मुझे आउटपुट सेक्शन में आउटपुट मिल गया है थर्टी थ्री। ओके, मुझे आउटपुट मिल गया है थर्टी थ्री। अगर देखिए मैं इसको एक आर्ग्यूमेंट, अगर मैं इसे तीन आर्ग्यूमेंट पास करूँ तो क्या होगा, देखिए expects two, expects two argument but got three. Okay, तो आप ऐसा नहीं कर सकते। अगर मैं इसको एक आर्ग्यूमेंट पास करूं, देखिए expect two argument but got one, तो आप ऐसा भी नहीं कर सकते। ठीक है, अगर आपके, आपने डिक्लेरेशन सेक्शन में टू आर्ग्यूमेंट डिक्लेयर करी है तो आपको टू आर्ग्यूमेंट्स पास करनी होंगी। तो इस तरीके से आप अपनी स्क्रिप्ट में फंक्शन को क्रिएट कर सकते हैं और उसे कॉल कर सकते हैं। अभी देखिए समझते हैं, देखिए मैंने यहाँ पर बात की थी रीयूजेबिलिटी की। तो रीयूजेबिलिटी कैसे है, आप अपनी स्क्रिप्ट में अब इसे कितनी भी बार कॉल कर सकते हैं, thirty three and three. Okay, so क्या है, Thirty three and three thirty six. यानी कि आप अलग अलग आर्ग्यूमेंट के साथ इसे आप कितनी बार भी कॉल कर सकते हैं और ये उन नंबर्स का सम करके आपको दे देगा। तो ये थे हमारा, ये था हमारा named function और कैसे डिक्लेयर करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। और यहाँ पर इन्होंने एग्जांपल में भी सेम चीज़ से एक्सप्लेन किया हुआ है, तो आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर एक चीज़ और है जो मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। Notice that there is no return keyword. A return keyword isn't needed because most everything in dataweave is an expression and all expressions return data. देखिए जनरली क्या होता है, आपने अगर कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की है सी, सी प्लस प्लस, तो फंक्शंस रिटर्न करते हैं कुछ, ओके। तो यहाँ पर आप देखिए, और वहाँ पर रिटर्न कीवर्ड होता है, बट यहाँ पर कोई रिटर्न कीवर्ड नहीं है because most of the things in dataweave is in expression, okay, is an expression. तो जब एक्सप्रेशंस की फॉर्म में होती है मोस्ट ऑफ द थिंग्स, तो जो एक्सप्रेशंस होते हैं and all expressions return data, और जो एक्सप्रेशंस होते हैं वो क्या करते हैं, इम्प्लिसिटली डेटा रिटर्न कर देते हैं, इसलिए यहाँ पर हमें रिटर्न कीवर्ड की नीड नहीं है। तो मैं होप करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा और अच्छा लगा होगा वीडियो। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए and please share and subscribe my channel. Next video में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।